जिला परिषद का पोस्ट ही हटा दिया जाए।
पोस्ट हटा दिया जाए।
हाँ जब कुछ नहीं।
अच्छा तो कहियो जिला परिषद के देखलो?
नहीं वो सात साल दरमियान में अभी तक छाया नहीं देखलो छै ओकरो।
हाँ?
छाया तक नहीं देखलो छै ओकरो।
छाया ना देखलो तो विकास केना के होलो तोरा गाँव होला है ना जो विकास?
विकासे नहीं होलो छै। होले नहीं छै ओकरो।
झारखंड में त्रिस्तरीय पंचायत चुनाव हो रहा है। चार चरणों में त्रिस्तरीय पंचायत चुनाव होना तय हुआ है और जिसमें पहले चरण का नामांकन जो है वो समाप्त हो चुका है। पोड़ियाहाट प्रखंड है ये और पोड़ियाहाट प्रखंड का पश्चिमी क्षेत्र संख्या 16 में हम खड़े हैं। तीन स्तरों में पंचायत चुनाव होता है, जिसमें प्रथम स्तर जो होता है वह मुखिया और वार्ड का होता है, दूसरा स्तर पंचायत समिति का होता है और सबसे बड़ा स्तर जो होता है वह जिला परिषद का होता है। हम इस वक्त पोड़ियाहाट प्रखंड के दौरे में हैं और चलते चलते हम सोनडीहा पंचायत के कौन सा गांव बताए भैया,
मसानी बेल्डिया देवी नगर।
देवी नगर गांव में आए हुए हैं। हम आप यहाँ के लोगों से जानते हैं कि पिछले पाँच सालों में, चूँकि पाँच साल मुखिया का और जिला परिषद का टर्म रहा था, लेकिन उसके बाद जो है दो साल एक्स्ट्रा जो है सभी को समय मिला था चुनाव न होने के कारण। तो इन सात सालों में क्या कुछ विकास हुआ, यह हम आज यहाँ देवी नगर के गांव के लोगों से जानेंगे। क्या नाम क्या हुआ भैया आपका?
राम प्रवेश शाह।
कौन सा गांव है ये?
मसानी बेल्डिया देवी नगर।
अच्छा, पंचायत चुनाव आ गया है, पता होगा आपको।
हाँ, पंचायत
क्या विकास हुआ? सबसे प्रथम जो होता है वह, सबसे बड़ा जो होता है वह जिला परिषद होता है, उसके बाद मुखिया होता है, पंचायत समिति होता है, वार्ड होता है।
जिला परिषद। हाँ।
जिला परिषद के बारे में सबसे बताइए पहले कि क्या कुछ विकास हुआ पाँच सालों में?
नहीं, कुछ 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 विकास नहीं हुआ अभी जिला परिषद का।
क्यों, क्या कमी रह गई?
वो कभी अबे नहीं किया है। कभी कभी नहीं आया है।
कभी आया ही नहीं। वोट दिया दिए थे उसको?
हाँ, वोट दिए थे।
वोट दिए थे।
हाँ।
तो पाँच साल के दरमियान कभी गांव ही नहीं घुसा है?
नहीं, नहीं घुसा है।
कोई विकास उसका?
नहीं, कुछ नहीं।
कोई विकास नहीं, कुछ नहीं।
कुछ नहीं, कुछ नहीं।
कौन है ये जिला परिषद यहाँ के?
घनश्याम यादव।
घनश्याम यादव।
हम्म।
तो जिला परिषद मत से भी बहुत सारा चीज होता है गांव के विकास के लिए। क्या दिया आज तक उन्होंने अपने आपके गांव?
कुछ कुछ नहीं दिया है, कुछ नहीं दिया है, अबे नहीं किया है।
हम आपको बता दें कि गोड्डा के किन्हीं भी प्रखंडों के किसी भी पंचायत के किसी भी गांव में चले जाएं, हर एक जगह बस एक ही बात सुनने को मिलती है कि ना ही मुखिया द्वारा, ना ही जिला परिषद द्वारा, ना ही वार्ड के द्वारा।
मुखिया द्वारा हुआ है, मुखिया द्वारा बहुत काम हुआ है, मुखिया द्वारा हुआ है।
मुखिया द्वारा हुआ है, मुखिया द्वारा हुआ है, लेकिन जिला परिषद द्वारा कहीं भी कुछ भी विकास नहीं हुआ है। क्योंकि जिला परिषद का पद जो है वह ऊंचा होता है, लेकिन आज तक जो है वह जिले पर, जिला परिषद जो गांव की सरकार में शामिल होते हैं वह आज तक कभी गांव में दिखते नहीं हैं। गांव के ही लोग हैं ना, कहाँ के हैं वो जिला परिषद, कहाँ के थे?
जिला परिषद रतनपुर के थे ना।
रतनपुर के थे, आप ही के पश्चिमी क्षेत्र संख्या में आते थे, लेकिन कभी आप लोगों के गाँव में नजर नहीं आए।
हाँ। हाँ, पश्चिमी से। न, नहीं आया है।
आपका क्या नाम हुआ बाबा? भैया बताइए।
हमरो नाम होलो कौशल शाह।
कौशल नाम होला? कौशल शाह।
हाँ।
कौन गाँव से?
देवीनगर।
कहियो जिला परिषद के देखलो?
नहीं, वो सात साल दरमियान में अभी तक छाया नहीं देखलो छै ओकरो।
हाँ?
छाया तक नहीं देखलो छै ओकरो।
छाया ना देखलो तो विकास केना के होलो तोरा गाँव?
विकासे नहीं होलो छै।
होला है ना जो विकास?
होले नहीं छै ओकरो।
कहीं को कोनो शिलापट नहीं दिखै छौ जहाँ जिला परिषद लिखलो छौ आर कोन की यादव कहलो ना?
कायम घनश्याम यादव।
घनश्याम यादव जिला परिषद कहीं नहीं लिखलो छौ।
नहीं नहीं कभी अयले नहीं।
हाँ? कभी ना अयलो गाँव।
कभियो नहीं अयलै सात साल दरमियान में बता रहल छियै।
हम्म?
चुनाव जीतला के बाद कभी अयले नहीं छै।
तो अबरी तो फिर ढेरी सनी जिला परिषद न तीन ठो खड़ा होलो छौ अबरी।
तीन ठो खड़ा छै। हाँ।
तो अबरी तब की करबो?
अभी तो बदलबै।
फिर बदली देबो।
हाँ।
क्या नाम हुआ चाची आपका बताइए।
मंजू देवी।
यही गांव घर हुआ आपका?
हाँ यही घर हुआ।
अच्छा जिला परिषद को देखे हैं? कौन है आपके गांव का जिला परिषद?
नहीं देखे हैं हम।
देखबे नहीं किए हैं।
नहीं।
वोट दिए थे?
हाँ वोट दिए थे।
किनको वोट दिए थे?
घनश्याम यादव।
तो वही है जिला परिषद।
हाँ।
कभी द- पाँच साल के दरमियान कभी गांव में नहीं देखे उसको, तो कैसे होगा फिर?
नहीं देखे। कैसे?
क्या विकास क्या हुआ आपके गांव में तब?
कुछ नहीं हुआ है विकास।
तब इस बार क्या कीजिएगा?
इस बार दूसरे को जिलाएंगे जिताएंगे।
दूसरे को जिताइएगा मतलब, और वो भी नहीं आएगा तब?
हाँ। नहीं आएगा।
हैं?
तब सुनिए ना, जब वो नहीं आएंगे तो जिला परिषद का पोस्ट ही हटा दिया जाए।
हाँ, पोस्ट हटा दिया जाए।
हाँ, जब कुछ नहीं।
अच्छा, तो आप बाबा बु- बुजुर्ग लग रहे हैं, आप अपने जीवन में बहुत सारा बार चुनाव देखे होंगे, देखे होंगे कि नहीं?
अच्छा। अच्छा अच्छा, बोलिए ना। हाँ,
तो आपको क्या लगता है इस बार का पाँच साल का चुनाव में जिला परिषद नहीं आया या इससे पहले भी कभी जीत के नहीं आता था गांव?
अरे वैसे तो देखिए कहीं जाते थे ना, सुनिए ना, कहीं जाते थे तो वो मिल जाता था,
ना ना कोई नहीं आया है।
हम्म,
लेकिन उतना अच्छी तरह से हम लोगों के साथ बर्ताव नहीं करता था।
बर्ताव नहीं करता था, यानी कि कुछ विकास के बारे में बोलो या कुछ उसे कोई ध्यान नहीं देते थे।
ना। हाँ। ना, कोई ध्यान नहीं।
तब तो आज तक कोई कोई चीजें नहीं में हुआ आपके गांव में।
देखिए हम लोगों के गांव में नहीं हुआ तो वो अपने क्षेत्र में तो जरूर किया होगा, उतना तो हम लोग घूम के देखते नहीं हैं।
हम्म हम्म, तो ये आपका क्षेत्र नहीं है, ये वो उस जिला परिषद का ये क्षेत्र नहीं है आपका गांव, तो फिर वो इस गांव में क्यों नहीं विकास किया?
उन्हीं का है। अब क्यों नहीं किया? वो छोटा बस्ती जान के नहीं किया होगा।
छोटा बस्ती, कितना आबादी है बस्ती, कितना घर होगा बस्ती में?
हाँ, यहाँ तीस पैंतीस घर होगा।
तो तीस पैंतीस घर उस जिला परिषद के लिए मायने नहीं रखता है क्या?
अब पता नहीं अब क्या है, पता नहीं। कोई भी बड़े बड़े नेता बुजुर्ग जो हुए हैं, छोटा बस्ती जान के गिनती नहीं देता है।
नहीं देता है, क्योंकि छोटा बस्ती से कम वोट आता है।
नहीं। हाँ, यही बात है।
क्या छोटा बस्ती से कम वोट आता है इसीलिए नहीं आते हैं क्या?
हाँ हाँ इसी
हाँ हाँ हाँ, अच्छा, लेकिन वोट तो यहीं आके देते हैं।
साढ़े तीन सौ वोटर हैं, साढ़े तीन सौ वोटर हैं। हमारा यहाँ आदमी नहीं है, सब गोड्डा में है। यहाँ मेरा यहाँ पैंतीस घर है ना, पचास घर मेरा गोड्डा में है, तो वो सब आता है वोट देने यहीं।
हाँ। हम्म, अच्छा, लेकिन यहाँ पे कोई व्य- देखने नहीं आता है गांव को, वोट सब लेते हैं साढ़े तीन सौ आदमी से।
कोई विकास नहीं यहाँ ये नहीं, ये न, हाँ, ये नहीं कि यहाँ पैंतीस घर है, लेकिन पचास घर मेरा गोड्डा में है, वो सब आता है यहाँ।
हम्म, अच्छा, यानी कि पचास घर पाँच सौ आदमी, साढ़े तीन सौ वोटर साढ़े तीन सौ वोटर का वोट वो लेते हैं लेकिन विकास कभी कुछ नहीं।
साढ़े तीन। तीन सौ वोटर है लेते हैं। विकास कुछ नहीं करता है।
हाँ?
कुछ नहीं किया है जिला परिषद विकास।
इस बार कितना लोग खड़े हुए हैं जिला परिषद में?
जिला परिषद में तीन आदमी खड़ा हुआ है।
तो पुराने वाले भी खड़े हुए होंगे।
पुराने वाले भी खड़े हैं।
वो भी आएँगे इस बार?
वो भी नहीं आया अभी तक।
अच्छा अभी तक वो नहीं आया है।
अभी तक नहीं आया।
हाँ?
अभी तक नहीं आया।
आएगा तो ज़रूर।
आएगा तो ज़रूर।
हाँ?
हाँ ज़रूर आएगा लेकिन उसको बोला बोला जाएगा कि का
हाँ। अच्छा बगल का गाँव में कभी कहीं देखें कोई शिलापट गुजरते तो होंगे बगल हाँ?
नहीं नहीं बगलों में नहीं किया है।
नहीं देखे।
नहीं कोई विकास नहीं।
बगलों में कोई विकास नहीं किया।
यहाँ यहाँ।
पंचायत भर भी नहीं देखे पंचायत भर भी नहीं देखे नहीं देखे हैं पूरे पंचायत में।
क्या? इधर आइए इधर आइए। पूरा पंचायत भर में नहीं। अच्छा कितना कितना आता है यानी कि उसके जिला परिषद क्षेत्र में कितना गाँव आता है कितना पंचायत आता है?
सा, सात पंचायत होगा।
सात पंचायत।
हाँ।
पोड़ैयाहाट प्रखंड का पश्चिमी क्षेत्र संख्या सोलह है ये।
सोलह ना फ़र्स्ट है एक नंबर है।
नहीं ये तो पंचायत एक नंबर होगा ना।
हाँ हाँ एक नंबर।
हाँ? क्षेत्र जिला परिषद क्षेत्र तो सोलह है।
हाँ सोलह होगा हाँ।
हाँ? तो उसमें ये पूरा सोंडिया पंचायत जो है वो अछूता रह गया है। कुछ भी जिला परिषद का विकास नहीं हुआ है।
कुछ नहीं हुआ।
तो इस बार क्या करेंगे? क्या लग रहा है बदलाव होगा या फिर वही रहेगा?
नहीं बदल देंगे
हाँ?
बदलेगा बदलेगा बदलेगा।
बदल देंगे।
बदल दीजिएगा।
हाँ।
और वो भी नहीं आया तब?
कौन नहीं आया? वो तो तीन चार बार आया और चला
अच्छा कौन कौन खड़ा हुआ है इस बार? तीन को बोले कौन कौन खड़ा हुए हैं इस बार?
राघवेंद्र सिंह सिंहेश्वर का और दूसरा जितेंद्र यादव पहले वाला घनश्याम यादव तीनों।
हम्म हम्म। अच्छा और एगो पहले वाला घनश्याम यादव। तीनों। क्या लग रहा है तीनों में कौन ज़्यादा विकास कर सकता है आपके गाँव का?
अभी तो नहीं बता पाएँगे लेकिन जीतने के बाद तीनों खड़ा हो रहा है तो तीनों एकास एक है।
हम्म। तीनों खड़ा हो रहा है। अच्छा। तीनों है।
हाँ।
तो तीनों में एकास एक है तो एक तो, तो फेल हो गया ना।
एक तो एक तो फ़ाइल हो गया तो एक गाँव से फैल गया दूसरे पंचायत में दिया होगा काम था दिया होगा तब नहीं दिया है।
अच्छा दूसरे पंचायत में दिया होगा काम इस पंचायत में नहीं दिया। तो इस वक्त हम पोड़ैयाहाट प्रखंड के पश्चिमी क्षेत्र संख्या 16 में मौजूद थे, जहां पर लोग जो हैं जिला परिषद के व्यवहार से जो हैं नाखुश दिख रहे हैं और जिला परिषद के विकास से नाराज दिख रहे हैं। हम आपको आगे के गांव ले जाएंगे, वहां पर लोगों से बात कराएंगे कि वहां पर क्या कुछ विकास हुआ है और इस बार जनता का मूड क्या है।